ओम शांति। Avyakt Murli का डेट है 16 जून 1969। बड़े से बड़ा त्याग अवगुणों का त्याग। सभी किस स्वरूप में बैठे हो? स्नेह रूप में बैठे हो या शक्ति रूप में बैठे हो? इस समय कौन सा रूप है? स्नेह में शक्ति रहती है? दोनों इकट्ठी रह सकती है? क्यों नहीं कहते हो कि दोनों रूप है? बाप दादा के साथ स्नेह क्यों है? बाप दादा से स्नेह इसलिए है कि जो शिव बाबा का मुख्य टाइटल है उसमें आप समान होना है। मुख्य टाइटल कौन सा? बच्चों ने जवाब दिया सर्वशक्तिवान के। तो स्नेह तो सिर्फ स्नेह जो होता है वो कभी टूट भी सकता है, लेकिन स्नेह और शक्ति दोनों का जहाँ मिलाप होता है वहाँ आत्मा और परमात्मा का मिलाप भी अविनाशी अमर रहता है। तो अपने इस मिलन को अविनाशी बनाने के लिए क्या साधन करना पड़ता है? स्नेह और शक्ति दोनों का मिलाप अपने अंदर करना पड़ेगा, तब कहेंगे आत्मा और परमात्मा का मिलाप। मेले में तो बैठे हैं, लेकिन कई मेले में बैठे हुए भी दोनों का मिलाप भूल जाते हैं। अच्छा, तो आज तो खास कुमारियों के प्रति ही आए हैं। आज कुमारियों का कौन सा दिन है? मिलन का दिन। रिजल्ट भी आप सभी को, आप सभी की निकली है। अपने रिजल्ट को खुद जान सकते हो ना? त्रिकालदर्शी बने हो ना? इस ग्रुप से नंबर वन कुमारी कौन निकले? चंद्रिका, जो दीदी इस समय गुजरात में है। नंबर वन का मुख्य कर्तव्य है अपना जैसा नंबर वन बनाना। कुमारियों को तो अभी तक, अभी एक और पेपर देना है। वह पेपर प्रैक्टिकल है, ना कि लिखने का। अभी तो एक मास की ट्रेनिंग की रिजल्ट नंबर वन है, लेकिन फाइनल रिजल्ट में भी नंबर वन आ सकती है। उसके लिए कौन सी मुख्य बात बुद्धि में रखनी है? त्याग और सेवा तो है, और एक बात है, सभी सभी से बड़ा बलिदान कौन सा और सभी से बड़ा त्याग कौन सा? दूसरों के अवगुणों का त्याग करना यह है बड़ा त्याग। सभी से बड़ी सेवा कौन सी? जो श्रेष्ठ सेवाधारी होंगे वह मुख्य कौन सी सेवा करेंगे? जो तीव्र पुरुषार्थी होंगे वो तीव्र पुरुषार्थ का सबूत क्या दिखाएंगे? कोई भी सामने आए तो एक सेकंड में उसको मरजीवा बनाना। कहते हैं कि एक धक से मरजीवा बनाना, जिसको झाटको कहते हैं, अधूरा नहीं छोड़ना है। श्रेष्ठ सेवा ये है जो उनको झट झाटको बना देता है। अभी तो आप तीर मारते हो बाहर फिर जिंदा हो जाता है, लेकिन ऐसा समय आना है जो एक सेकंड में नज़र से निहाल कर देंगे। तब सर्विस की सफलता और प्रभाव निकलेगा।
अभी मर्जीवा भल बनाते हो, झाटको नहीं बनाते हो। दो बातों की कमी है, वह बातें आ जाए तो अपना रंग दूसरों को भी चढ़ा सकती हो। आप झाटकू बनी हो तो उत्तर आया पुरुषार्थी है। कहाँ कहाँ भूल होती है, होती रहे तो उसको पुरुषार्थ कहेंगे। प्रतिज्ञा ये करनी है कि आज से हम झाटकू बन गए हैं, फिर जिंदा नहीं होंगे पुरानी दुनिया में। हिम्मतवान को फिर मदद भी मिलती है। हिम्मत के कारण बाप दादा का स्नेह रहता है। तो दो बातों की कमी बता रहे थे। एक मुख्य कमी है एकांतवासी कम हो, और दूसरी कमी है एकता में कम रहते हो। एकता और एकांत में बहुत थोड़ा फर्क है। एकांत स्थूल भी होती है और सूक्ष्म भी होती है। इसमें दोनों की आवश्यकता है। एकांत में आनंद के अनुभवी बन जाए तो फिर बाहर मुक्ता अच्छी नहीं लगेगी। अभी बाहर मुक्ता में सभी का इंटरेस्ट जास्ती जाता है। इन दो बातों की मेजॉरिटी में कमी है। अव्यक्त स्थिति को बढ़ाने के लिए इसकी बहुत आवश्यकता है, इसलिए ज़्यादा एकांत में रुचि रखनी है। कुमारियों को अब जाना है प्रैक्टिकल कोर्स देने। अब कुमारियों को तीन सौगात देनी है। सौगात है स्नेह की निशानी। तो तीनों संबंध से तीन सौगात देते हैं जो कभी भूलना नहीं। बाप दादा की सौगात सदा अपने साथ रखना। सौगात छिपा करके रखनी होती है ना, तो ए तो बाप के रूप में एक शिक्षा की सौगात याद रखना। क्या शिक्षा देते हैं कि सदैव बाप दादा और जो निमित्त बनी हुई बहनें हैं और वो जो भी दैवी परिवार हैं, उन सबसे आज्ञाकारी वफादार बन करके चलना। यह है बाप के रूप में शिक्षा की सौगात। और फिर टीचर के रूप में कौन सी शिक्षा की सौगात देते हैं? शिक्षा को ग्रहण किया जाता है। जहाँ भी जाओ तो टीचर के रूप में एक तो ज्ञान ग्रहण, दूसरा गुण ग्रहण। यह शिक्षा हमेशा याद रखना। और गुरु के रूप से यही शिक्षा है कि सदैव एक मत होना है, एक रस और एक की ही याद में रहना है। विष्णु को जो अलंकार दिखाए हैं वह अभी शक्ति रूप में धारण करने हैं। यह अलंकार सदैव अपने सामने रखो। यह है बाप, टीचर, गुरु, तीनों ही संबंध से शिक्षा की सौगात खास कुमारियों के प्रति। अब देखेंगे कि कौन-कौन इस सौगात को साथ रखता है। वो लोग भी रिफाइंड बॉम्ब्स बना रहे हैं ना, तो तुमको भी अब रिफाइंड बॉम्ब्स गिराने हैं। चीटी मारक की सर्विस तो बहुत की, बम गिराने से ही झट सफाई हो जाती है।
तो विशेष आवाज़ फैलान, फैलाने की सर्विस करनी है, उसको बम गिराना कहा जाता है। जितना जो रिफाइन होंगे उतना रिफाइन बॉम्ब फेंकेंगे और ऊपर। अभी ऑलराउंडर बनना है, जितना जितना बनेंगी उतना उतना नज़दीक आएंगी सतयुगी परिवार के। ऑलराउंड चक्कर लगाकर अपना शो दिखाना है, तब है ट्रेनिंग के रिजल्ट। प्रैक्टिकल कोर्स के बाद फिर रिजल्ट देखेंगे। अभी फिर एक मास के बाद मधुबन में आ जाओ तो अकेले नहीं आना है। अभी ट्रेनिंग पूरी नहीं है, प्रैक्टिकल अभी है। अकेला कोई को भी लौटना नहीं है, कोई को, कोई ना कोई को पंडा बनाकर आना है, यात्री ले आना है। बाप दादा को इन कुमारियों में बहुत उम्मीद है। उम्मीदवार रत्नों को बाप दादा तो नैनों में समाये रखते हैं। अच्छा, ओम शांति।